नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सब इंस्पेक्टर के तैंतालीस सौ पदों पर भर्ती 30 अगस्त तक करे आवेदन। कर्मचारी चयन आयोग ने दिल्ली पुलिस, केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों में सब इंस्पेक्टर के पदों पर होने वाली भर्ती परीक्षा 2022 के लिए अधिसूचना जारी की है। इस भर्ती को लेकर आवेदन प्रक्रिया आरंभ हो चुकी है। उम्मीदवार ऑनलाइन मोड के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। जो उम्मीदवार इस भर्ती में शामिल होना चाहते हैं वे कर्मचारी चयन आयोग के आधिकारिक वेबसाइट ssc.nic.in पर जाकर अधिसूचना जांच सकते हैं। कर्मचारी चयन आयोग के लिए आवेदन प्रक्रिया 10 अगस्त से आरंभ हो चुकी है। आवेदन की अंतिम तारीख 30 अगस्त 2022 को रात 11 बजे तक तय की गई है। बता दें, अधिसूचना के अनुसार इस भर्ती में खाली पदों की कुल संख्या तैंतालीस सौ है। इसमें से 228 पद Delhi police sub inspector, sub inspector Delhi police महिला के 112 पद, वहीं उनचालीस सौ साठ पद केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल के लिए है। बंगाल की खाड़ी में लो प्रेशर बनने से Jharkhand के लगभग सभी जिलों में तीन दिनों से बारिश हो रही है। साथ ही मध्य प्रदेश में बने साइक्लोनिक सर्कुलेशन में परिवर्तन का असर भी Jharkhand पर पड़ रहा है। लगातार हो रही बारिश से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। वहीं राजधानी Ranchi की सड़कें जलमग्न हो गई है। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद के अनुसार 13 अगस्त तक Ranchi सहित राज्य के अन्य हिस्सों में रुक रुक कर बारिश होने की संभावना है। बता दें, 15 अगस्त को आकाश में बादल छाए रहेंगे, कहीं कहीं हल्की बारिश हो सकती है। वहीं 17 अगस्त के बाद एक बार फिर अच्छी बारिश होने के संकेत हैं। हेमंत सोरेन खनन लीज आवंटन के 17 अगस्त को विस्तृत सुनवाई। सुप्रीम कोर्ट के justice U U Lalit, justice Aniruddha Bose और जस्टिस सुधांशु धूलिया की पीठ में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को लीज आवंटित करने और उनके भाई बसंत सोरेन के करीबियों द्वारा सेल में निवेश करने के मामले पर सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद अदालत ने उक्त दोनों जनहित याचिका से जुड़े सभी दस्तावेज कोर्ट में पेश करने का निर्देश दिया है। साथ ही अदालत ने याचिका दाखिल किए जाने से पहले संबंधित विभाग में की जाने वाली शिकायत की प्रति भी पेश करने को कहा। इसके अलावा अदालत ने ईडी से केस से संबंधित दस्तावेज भी कोर्ट में पेश करने का निर्देश दिया। बता दें, अदालत ने कहा है कि उक्त मामले में 17 अगस्त को विस्तृत सुनवाई की जाएगी। सुनवाई के दौरान सरकार की ओर से वरीय अधिवक्ता कपिल सिब्बल ने कहा है कि हाई कोर्ट में दाखिल जनहित याचिका निजी स्वार्थ के लिए है।
Ranchi सांप्रदायिक हिंसा, गृह सचिव डीजीपी को फटकार। Jharkhand हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन व जस्टिस एस एन प्रसाद की खंडपीठ में Ranchi हिंसा मामले में एनआईए जांच को लेकर दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान सरकार की ओर से इस मामले में जवाब दाखिल करने के लिए समय की मांग की गई। इस पर अदालत ने नाराजगी जताई। अदालत ने मौखिक रूप से कहा है कि अभी तक इस मामले की जांच की स्थिति के बारे में कोई जानकारी नहीं दी गई है। कोर्ट ने पिछली सुनवाई के दौरान स्पष्ट रूप से पूछा था कि जांच के दौरान Ranchi एसएसपी और थाना प्रभारी को क्यों हटा दिया गया है। इस मामले में अदालत ने डीजीपी और गृह सचिव को जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया है। जल संरक्षण का माध्यम बनेगी सरकारी स्कूल, मंत्री जगरनाथ। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा है कि Jharkhand के सरकारी स्कूल जल संरक्षण का सबसे बड़ा माध्यम बनेंगे। सरकारी स्कूल न केवल वर्षा का पानी बचाकर अपने आसपास के क्षेत्रों के जल स्तर को ऊंचा लाने का काम करेंगे, बल्कि उन लोगों को प्रेरणा देने का काम करेंगे जो बड़े भवनों में तो रहते हैं लेकिन रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम नहीं लगाते। मंत्री ने जल संरक्षण को लेकर बच्चों में समझ विकसित करने को लेकर स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सहयोग से जल सेनानी क्लब की पहल की सराहना करते हुए कहा है कि राज्य के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले सभी बच्चे इससे जागरूक होंगे तथा भविष्य के जल योद्धा के रूप में तैयार होंगे। Jharkhand के दो पुलिस अफसरों को केंद्रीय गृह मंत्री पदक। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने देश के एक सौ इक्यावन बेहतर अनुसंधानकों को वर्ष 2022 के लिए केंद्रीय गृह मंत्री मेडल की अनुशंसा कर दी है। यह मेडल बेहतर अनुसंधान के लिए प्रतिवर्ष दिया जाता है। बता दें, इस वर्ष Jharkhand से सिर्फ दो पदाधिकारियों को बेहतर अनुसंधान के लिए केंद्रीय गृह मंत्री मेडल मिला है। इन पदाधिकारियों में सीआईडी के डीएसपी जेपीएन चौधरी व Ranchi जिला बल में चान्हो थाना में पदस्थापित महिला दरोगा रूपा बाखला शामिल हैं। बता दें, सीआईडी के डीएसपी जेपीएन चौधरी को गुमला में समेकित जनजातीय विकास अभिकरण के सरकारी खाते से फर्जी चेक के माध्यम से नौ करोड़ पाँच लाख सोलह हजार सात सौ की अवैध निकासी करने वाले अंतर्राज्यीय गिरोह को पकड़ने व रुपयों की बरामदगी करने के लिए यह मेडल मिला है। Jharkhand में मिलने लगी 100 यूनिट मुफ्त बिजली। Jharkhand के बिजली उपभोक्ताओं को 100 यूनिट तक बिजली मुफ्त का लाभ मिलना आरंभ हो गया है। बिजली वितरण निगम के महाप्रबंधक शुभांकर झा के मुताबिक बिलिंग सॉफ्टवेयर में इसके लिए अपडेट कर लिया गया है।
जिन बिजली उपभोक्ताओं को जुलाई माह का बिल इस माह में मिल रहा है, उन्हें 100 यूनिट बिजली मुफ्त का लाभ मिल रहा है। राज्य मंत्रिपरिषद ने इस आशय की मंजूरी दी थी। इसी के मुताबिक बिजली वितरण निगम ने बिलिंग आरंभ की है। इसके बाद 400 यूनिट तक सब्सिडी का लाभ मिलेगा। बता दें 400 यूनिट से अधिक खपत पर न तो बिजली मुफ्त बिजली मिलेगी और ऐसे उपभोक्ताओं को सब्सिडी का भी लाभ नहीं मिलेगा। कोर्ट फीस बढ़ोतरी पर सरकार से जवाब तलब। कोर्ट फीस में बढ़ोतरी करने के खिलाफ दायर जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए Jharkhand हाई कोर्ट ने सरकार से जवाब मांगा है। शुक्रवार को चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की अदालत ने सरकार को 17 अगस्त तक जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया है। बता दें, Jharkhand बार काउंसिल की जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए अदालत ने यह निर्देश दिया। सुनवाई के दौरान काउंसिल की ओर से पक्ष रखते हुए अधिवक्ता राजेंद्र कृष्ण ने अदालत को बताया है कि राज्य सरकार ने फीस बढ़ाने का कोई ठोस आधार नहीं बताया है। सरकार ने कोर्ट फीस में बेतहाशा बढ़ोतरी की है। हर घर तिरंगा अभियान 40 लाख घरों तक मुफ्त तिरंगा देगी सरकार। राज्य सरकार ने अब तक करीब 40 लाख तिरंगा का इंतजाम कर लिया है। सभी जिला उपायुक्तों को झंडे उपलब्ध करा दिए गए हैं। अब जिला प्रशासन हर घर तिरंगा अभियान के तहत लोगों के घरों तक निःशुल्क तिरंगा उपलब्ध कराएगा। अकेले Ranchi में ही पाँच लाख तिरंगा निःशुल्क बांटा जाएगा। Jharkhand सरकार ने लोगों को निःशुल्क तिरंगा उपलब्ध कराने के लिए तीन माध्यम से इंतजाम कराए हैं। बता दें, पहला केंद्र सरकार के अंतर्गत सार्वजनिक उपक्रम, दूसरा संस्कृति मंत्रालय, टेक्सटाइल मंत्रालय और तीसरा ग्रामीण विकास विभाग के अंतर्गत जेएसएलपीएस के माध्यम से। 2500 सहायक पुलिसकर्मियों को एक माह का अवधि विस्तार। राज्य सरकार ने 2500 सहायक पुलिसकर्मियों को एक माह का अवधि विस्तार दिया है। यह मामला राज्य सरकार के पास विचाराधीन था। इस संबंध में गृह, कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग ने आदेश निर्गत किया है। आदेश में कहा गया है कि सहायक पुलिसकर्मियों की मांगों पर विभागीय स्तर पर विचार किया जा रहा है और सहायक पुलिसकर्मी अपनी पाँच वर्ष की अवधि के अतिरिक्त एक माह के अतिरिक्त कार्य अवधि तक कार्यरत रहेंगे। पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस पर Jharkhand में बनाया जा रहा तीन किलोमीटर लंबा तिरंगा। आज़ादी के पचहत्तरवें वर्षगांठ को लेकर पूरे देश में अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है। हर घर तिरंगा कार्यक्रम का भी आयोजन किया गया है। बता दें, Jharkhand के बोकारो में एक समाजसेवी ने तीन किलोमीटर लंबे राष्ट्रीय ध्वज को बनाकर विश्व रिकॉर्ड बनाने की ठान ली है। तिरंगा झंडे का निर्माण किया जा रहा है। इस झंडे को बनाने में 3500 मीटर कपड़े का इस्तेमाल किया गया है। चार कारीगर दिन रात मेहनत कर तिरंगे को बनाने में जुटे हैं। दो कारीगर इसमें प्रिंटिंग करने का काम कर रहे हैं। वहीं इस झंडे को 13 अगस्त तक तैयार कर लिया जाएगा।
Ranchi से पुणे, मुंबई और मालदा जाने वाली ट्रेन समेत छह ट्रेनें पंद्रह तक रद्द। मानसून के दिनों में एक तरफ जहां बारिश आम लोगों को परेशान कर रही है, वहीं दूसरी तरफ कुछ तकनीकी वजहों से Ranchi रेल मंडल से खुलने वाली तीन ट्रेनों को 12 अगस्त से 15 अगस्त तक रद्द किया गया है। बता दें, इस वजह से पुणे, मुंबई और बंगाल जाने वाले यात्रियों की परेशानी थोड़ी बढ़ गई है। Ranchi रेल मंडल की ओर से जारी सूचना में दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे के नागपुर मंडल के अंतर्गत कान्हा रेलवे स्टेशन पर नॉन इंटरकॉलिंग कार्य की वजह से तीन ट्रेनों को रद्द करने की सूचना जारी की गई है। इसमें बाईस आठ सौ छियालीस हटिया पुणे एक्सप्रेस, ट्रेन संख्या तेरह चार सौ पच्चीस मालदा टाउन सूरत एक्सप्रेस रद्द किया गया है। धनबाद में आंगन में अचानक से धंस गई जमीन। Jharkhand के धनबाद जिले के सिजुआ भद्रीचक में अनोखी घटना घटी है। यहाँ के स्थानीय निवासी मकसूद आलम के घर के आंगन में अचानक से जमीन धंस गई और गोफ बन गया। इससे अफरा तफरी मच गई। इस घटना में घर के लोग बाल बाल बच गए। अचानक हो इस घटना से बड़ा हादसा हो सकता था। घटना के बाद पीड़ित और स्थानीय लोगों में दहशत का माहौल बना हुआ है। बता दें, मकसूद आलम यहाँ के रैयत हैं। उनकी अपनी जमीन पर आवास है, जहाँ भूधंसन के साथ गोफ बना है। बारिश में लो विजिबिलिटी से विमानों की उड़ान में परेशानी। देवघर डीसी। लो विजिबिलिटी के कारण Jharkhand के देवघर एयरपोर्ट पर विमान को लैंडिंग और टेक ऑफ करने में परेशानी आ रही है। इस कारण कई बार कोलकाता से देवघर आने वाली फ्लाइट वापस चली गई और दुर्गापुर में लैंड कराई गई। गुरुवार को बारिश के कारण लो विजिबिलिटी हुई तो उड़ानें रद्द करनी पड़ी। इन सारी समस्याओं को दूर करने के उद्देश्य से देवघर डीसी मंजूनाथ भजंत्री ने शुक्रवार को एयरपोर्ट के अधिकारियों के साथ बैठक की। बैठक में उन्होंने एयरपोर्ट उद्घाटन के बाद चल रहे कार्य के अलावा नाइट लैंडिंग को लेकर चल रहे विभिन्न कार्यों की समीक्षा की और आवश्यक निर्देश दिए। हेमंत सोरेन मामले में चुनाव आयोग में बहस पूरी, 18 के बाद फैसला। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को लीज आवंटन करने के मामले में शुक्रवार को भारत निर्वाचन आयोग में सुनवाई हुई। इस दौरान हेमंत सोरेन की ओर से बहस पूरी कर ली गई। इसके बाद भाजपा की ओर से उनकी बहस का जवाब दिया गया, जिसमें इस केस से जुड़े सुप्रीम कोर्ट के कई आदेशों को आयोग में पेश किया गया। इसके बाद अदालत ने इस मामले में 18 अगस्त तक दोनों पक्षों को लिखित जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया। बता दें, इससे पहले सुनवाई के दौरान हेमंत सोरेन के अधिवक्ता ने आयोग को बताया है कि इस मामले में जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा नौ ए नहीं लागू होगी, जिसमें सदस्यता समाप्त किए जाने की बात कही गई। उनकी ओर से दो घंटे तक बहस की गई है।
कोडरमा के तिलैया डैम में 15 से 17 अगस्त तक वाटर एडवेंचर स्पोर्ट। Jharkhand के कोडरमा जिले का तिलैया डैम राज्य के महत्वपूर्ण पर्यटक स्थलों में से एक है। यहाँ के प्राकृतिक दृश्य का नज़ारा देखने के लिए हजारों पर्यटक यहाँ पहुँचते हैं। अब उपायुक्त आदित्य रंजन की पहल से पर्यटन निदेशालय Jharkhand सरकार द्वारा तिलैया डैम में एडवेंचर स्पोर्ट का आयोजन किया जा रहा है। तीन दिवसीय एडवेंचर स्पोर्ट 15 से 17 अगस्त तक चलेगा। इसका संचालन सुबह सात बजे से ग्यारह बजे एवं दोपहर तीन बजे से शाम पाँच बजे तक किया गया है। बता दें, वाटर एडवेंचर स्पोर्ट के तहत पर्यटकों के लिए parasailing, rock wall climbing, kayaking, banana ride, Ringo ride, surfing का आयोजन किया जाएगा। पर्यटक एडवेंचर स्पोर्ट का निःशुल्क लुत्फ उठा पाएंगे। सुरक्षा के लिए लाइफ जैकेट हेतु सौ रुपये डिपॉजिट के तौर पर लिया जाएगा, जो रिफंडेबल होगा। लोहरदगा में पुलिस जवान ने खुद को मारी गोली। Jharkhand के लोहरदगा में पुलिस जवान ने खुद को गोली मार खुदकुशी कर ली है। मृतक जवान लोहरदगा कोर्ट के पीपी का बॉडीगार्ड था। सदर थाना क्षेत्र के पुरानी पुलिस लाइन के कमरे में जवान की खून से लथपथ लाश मिली। जवान ने सिर में गोली मार ली। शव के पास पिस्टल पड़ा हुआ मिला। बता दें, जवान की पहचान आशुतोष कुमार के रूप में हुई। सूचना मिलते ही सदर थाने की पुलिस मौके पर पहुंच जांच में जुट गई। मृतक आंगी आव बाजार थाना जिला भोजपुर बिहार का निवासी था। सड़कों पर यू टर्न की जगह नीतीश कुमार की तस्वीर लगा देनी चाहिए बीजेपी। Jharkhand के पूर्व मंत्री और बीजेपी विधायक सीपी सिंह ने खीरू महतो द्वारा दिए गए बयान पर तीखी प्रतिक्रिया व्यक्त की है। सीएम नीतीश कुमार पर कटाक्ष करते हुए उन्होंने कहा है कि सड़क पर जहां यू टर्न लिखा हुआ रहता है, वहां सिंबल की जगह नीतीश कुमार की तस्वीर लगा देनी चाहिए। सीपी सिंह ने दावा किया है कि जेडीयू Jharkhand में एक भी सीट नहीं जीत पाएगी। खीरू महतो एक बार गलती से नीतीश कुमार के आशीर्वाद से राज्यसभा पहुंच गए, अब वह दोबारा नहीं पहुंचने वाले। बीएनआई का 27-28 अगस्त को व्यापार मेला। बीएनआई Ranchi के द्वारा 27-28 अगस्त को स्वर्ण भूमि बैंक्वेट हॉल में व्यापार मेला होगा। यह जानकारी मीडिया प्रभारी विशाल जैन और दीपक गोयनका ने शुक्रवार को डांगरा टोली स्थित होटल में हुई प्रेस वार्ता में दी। इस मेला में पूरे Jharkhand से 120 स्टॉल लगाया जाएगा, जिसमें अपने विभिन्न उत्पादों व सेवाओं का प्रदर्शन करेंगे। आयोजन आपसी व्यापार को बढ़ावा देने के लिए किया जा रहा है। बताया गया है कि Jharkhand में व्यापार व सेवाओं की बहुत संभावनाएं हैं।
पीएलएफआई नक्सल समेत बड़े मुद्दों पर बैठक करेंगे अमित शाह। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह 17 व 18 अगस्त को देश के सभी राज्यों के डीजीपी समेत अन्य अधिकारियों के साथ बैठक करेंगे। इस दौरान पीएलएफआई नक्सल समेत अन्य बड़े मुद्दों पर चर्चा होगी। बैठक में Jharkhand की तरफ से डीजीपी नीरज सिन्हा, एडीजी अभियान संजय कुमार लाठकर, आईजी एवी होमकर के साथ साथ सीआईडी स्पेशल ब्रांच के आईजी व एटीएस के एसपी भी शामिल होंगे। साथ ही केंद्र सरकार के गृह मंत्रालय व आईबी के वरीय अधिकारी भी शामिल होंगे। Ranchi के मोरहाबादी में परेड का रिहर्सल, Ranchi डीसी ने लिया जायजा। Jharkhand की राजधानी Ranchi के मोरहाबादी मैदान में स्वतंत्रता दिवस के आयोजन को लेकर तैयारियां चल रही है। जवानों द्वारा परेड का रिहर्सल भी किया जा रहा है। Ranchi डीसी राहुल कुमार सिन्हा व एसएसपी किशोर कौशल शुक्रवार को मोरहाबादी मैदान पहुंचे और यहां स्वतंत्रता दिवस समारोह की तैयारियों का जायजा लिया और परेड के रिहर्सल का निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने समारोह की तैयारी को लेकर अधिकारियों को कई निर्देश दिए। Jharkhand में नहीं थम रही मानव तस्करी, 10 बच्चियों समेत 12 को दिल्ली से कराया गया मुक्त। Jharkhand के पश्चिमी सिंहभूम जिले की 10 बच्चियों, एक महिला एवं सिमडेगा जिले के एक बच्चे को दिल्ली से मुक्त कराया गया। मानव तस्करी की शिकार हुए ये बच्चियां पश्चिमी सिंहभूम जिले की हैं। इन बच्चियों में डेढ़ वर्ष की बच्ची भी शामिल हैं। बता दें, मुक्त कराए गए बच्चों में एक बच्ची मात्र आठ साल की है। इस बच्ची के पिता की मृत्यु हो गई थी। उसके चार भाई बहनों में दो भाई बहनों का कुछ भी पता नहीं। एक भाई अपने चाचा के साथ रहता है। इस बच्ची को दिल्ली में लगभग एक साल पहले मानव तस्कर द्वारा बेच दिया गया था। मुक्त कराई गई दो लड़कियों को मानव तस्करों के चंगुल से दूसरी बार छुड़ाया गया है। Ranchi से दुबई बैंकॉक के लिए शुरू हो विमान सेवा, संजय सेठ। Ranchi के सांसद संजय सेठ ने नई दिल्ली में केंद्रीय नागरिक उड्डयन एवं इस्पात मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया से मुलाकात की। इस दौरान उन्होंने उन्हें Ranchi में हवाई यात्रियों की सुविधाओं के विस्तार से संबंधित आग्रह पत्र सौंपा। केंद्रीय मंत्री को दिए आग्रह पत्र में सांसद ने कहा है कि Ranchi से नॉर्थ ईस्ट के लिए सीधी विमान सेवा आरंभ की जाए ताकि धार्मिक यात्राओं, व्यावसायिक कार्यों व अन्य उद्देश्यों से बाहर जाने वाले नागरिकों का आवागमन आसानी हो सके। उन्होंने कहा है कि Ranchi से साप्ताहिक दुबई, बैंकॉक व थाईलैंड के लिए भी विमान सेवा शुरू हो।
Jharkhand के हाई स्कूलों में हेडमास्टर बनने में लगे 16 साल। Jharkhand के हाई स्कूलों में हेडमास्टर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू होने में 16 साल और परीक्षा लेने में 15 साल बाद 13 प्रधानाध्यापकों की नियुक्ति होगी। बता दें, वर्ष 2006 में जमा आवेदन के आधार पर वर्ष 2022 में नियुक्ति की जा रही है। जिनकी नियुक्ति होनी है उनमें दो प्रधानाध्यापक इस वर्ष और दो अगले वर्ष सेवानिवृत्त भी हो जाएंगे। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा इस संबंध में पत्र जारी किया गया है। Ranchi दिल्ली विमान सेवा 20 अगस्त से होगी बंद। 20 अगस्त से एयर इंडिया की दिल्ली Ranchi दिल्ली सेवा बंद हो रही है। इस विमान की सेवा फिर कब से शुरू होगी, इसके बारे में फिलहाल कोई सूचना नहीं है। बता दें, दिसंबर तक इस विमान में टिकट बुकिंग नहीं की जाएगी। इस संबंध में बिरसा मुंडा एयरपोर्ट प्रबंधक के पास कोई लिखित सूचना नहीं पहुंची है। दिल्ली से Ranchi आने वाला ए आई चार सौ सत्रह और Ranchi से दिल्ली जाने वाला ए आई चार सौ अठारह सबसे पुराने विमानों में से एक है। जानकारों का कहना है कि इस विमान का इस्तेमाल शायद विदेश सेवा के लिए किया जा सकता है, इस कारण इसे फिलहाल बंद किया गया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.